Hello friends, स्वागत है आपका आज की एक और gold analysis वीडियो में। दोस्तों आज हमें gold में क्या सेटअप दिखाई दे रहा है, आज gold एक घंटे के टाइम फ्रेम और पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में किस लेवल को सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस ले सकता है, कैसे हम gold में आज एक सिंपल इजी टेक्निकल एनालाइज कर सकते हैं, आइए इस वीडियो में डिटेल में समझते हैं। दोस्तों साथ ही साथ हम समझने वाले हैं प्रीवियस डे मार्केट ने किस तरीके से ट्रेड किया है और हमारा क्या एनालाइज था, कैसे हमने एनालाइज किया था। दोस्तों प्रीवियस डे यानी कल के दिन की अगर बात करें तो जैसे कि हमने देखा मार्केट एक बहुत अच्छा रेंज के अंदर फंसा हुआ था। तो रेंज हमने देखा यहाँ पे मार्केट के लिए ये एक बहुत अच्छा सा सपोर्ट एरिया है। ऐसा करके यहाँ पे हमने क्या किया, एक सपोर्ट जोन को मार कर लिया था, साथ में एक रेसिस्टेंस एरिया भी मार किया था। कौन सा था रेसिस्टेंस? ये था दोस्तों हमारा एक रेसिस्टेंस एरिया। अब ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे जब मार्केट इस लेवल के अंदर, इस रेंज के अंदर मल्टीपल टाइम सपोर्ट रेसिस्टेंस ले रहा था, रेसिस्टेंस लेने के बाद रिजेक्शन कर रहा था, सपोर्ट के आसपास ट्रेड कर रहा था, उस टाइम पे कल हमारा व्यू था कि मार्केट अगेन इस लेवल को रेसिस्टेंस लेने जा सकता है और रेसिस्टेंस लेने के बाद इस लेवल का यहाँ पे ब्रेक डाउन कर सकता है। ध्यान दीजिए क्या कर सकता है, ब्रेक डाउन कर सकता है यहाँ पे। और अगर इस लेवल का ब्रेक डाउन करता है तो यहाँ पे हमें ट्रेड नहीं प्लान करना चाहिए। हमें ब्रेक डाउन के बाद जैसे ही रीटेस्ट करने आए फिर यहाँ से हमारी ट्रेड प्लान करना चाहिए। और आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे मार्केट ने बहुत अच्छे से इस लेवल का ब्रेकडाउन किया, जो सपोर्ट हमने मार किया था यहाँ पे क्या हुआ, ब्रेकडाउन हुआ, ब्रेकडाउन के बाद रीटेस्ट हुआ, इसके बाद ही मार्केट ने डाउन साइड का मोमेंटम दिखाया है। सेकंड मैंने आपसे बोला था अगर आप बाइंग की तरफ देख रहे हैं तो मार्केट को ब्रेकआउट करने दें, रीटेस्ट करने दें, इसके बाद आप यहां से एक अपसाइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं। लेकिन यहां पे जो हमने हमारा एनालाइज था कि मार्केट डाउनफॉल करना चाहिए, ब्रेकडाउन के बाद रीटेस्ट करना चाहिए, कुछ ऐसा ही मार्केट ने कल के दिन यहां पे ट्रेड किया है। देखो मैंने आपको Telegram चैनल पर भी शेयर किया था, जैसे कि आप देख पाएंगे, ये देखिए ये था हमारा सपोर्ट एरिया और ये था रेसिस्टेंस एरिया। ठीक है, हमारा क्या व्यू था कि मार्केट जहां से जब सपोर्ट ले रहा था उस टाइम पे व्यू था कि मार्केट रेसिस्टेंस लेने के बाद यहां से डाउनफॉल कर सकता है, और कुछ इस तरीके से ही मार्केट ने कल के दिन ट्रेड किया है। I hope traders कल आपने भी इस तरीके से एनालाइज किया होगा। दोस्तों जो भी हमारा डेली बेसिस का analysis होता है ना, मैं डेली आपके साथ Telegram चैनल पर शेयर कर देता हूं ताकि आप भी इस तरीके से अपना perfect support resistance areas mark कर पाए। अभी तक आपने Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा, जो कि एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है, जहां पे मैं आपको daily analysis chart image share करता रहता हूं। दोस्तों आज gold में हमें क्या सेटअप दिखाई दे रहा है, आज gold कहां ट्रेड कर सकता है, तो सबसे पहले आज हम देखते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम में, इसके बाद हम पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में भी समझने वाले हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज अगर आपको वीडियो से थोड़ी भी हेल्प मिलती है ना, थोड़ा भी कुछ नॉलेज मिलता है, थोड़ा कुछ सीखने को मिलता है, तो प्लीज यार वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करो। अभी लाइक बहुत ज्यादा कम हो गए आपके। और हाँ, जो ट्रेडर ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को हिट करना ना भूलें। चलो एक घंटे के टाइम फ्रेम में हम देख लेते हैं यहाँ पे हमें क्या सेटअप दिखाई दे रहा है। दोस्तों यहाँ पे ध्यान से देखते हैं अगर हम एक घंटे के टाइम फ्रेम में, तो मार्केट का जो अभी ट्रेंड है ना, मार्केट का जो अभी ट्रेंड है वो अभी भी यहाँ से अप ट्रेंड जैसा नजर आ रहा है। मार्केट यहाँ से continue higher high higher low higher high higher high लगाने के बाद देखो हायर लो लगा है, लेकिन यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि मार्केट का जो एक प्रीवियस टाइम का हायर लो था वो यहाँ से ब्रेक नहीं हुआ है। यहाँ पे मैं आपको मार्क करके दिखाना चाहूंगा, यहाँ पे अगर हम एक सपोर्ट जोन को मार्क करते हैं तो मार्केट ने ब्रेक नहीं किया। दोस्तों ये बहुत अच्छा सा बहुत अच्छा सा सपोर्ट जोन है, बहुत अच्छा सा एक सपोर्ट एरिया है जिसको मार्केट ने काफी अच्छे से रिस्पेक्ट किया है प्रीवियस टाइम, और अभी भी मार्केट इस लेवल को रिस्पेक्ट कर रहा है। जैसे कि यहाँ पे चार्ट को थोड़ा जूम करके मैं दिखाऊं तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। मार्केट ने इस लेवल को यहाँ पे देखो कितने अच्छे से रिस्पेक्ट किया है, यहाँ पे टाइम स्पेंड किया है दोस्तों। इसके बाद इंस्टेंट मार्केट ने अपसाइड का मोमेंटम दिखाया, फिर यहीं से रिजेक्शन आया, कहां तक आया, सपोर्ट जोन तक। तो देखा ये एक सपोर्ट कितना स्ट्रांग हो जाता है। तो अभी भी मार्केट देखो सपोर्ट लेने के बाद यहीं से बुलिशनेस शो करता हुआ नजर आ रहा है। तो बात करते हैं मार्केट कितना और यहां से हाई लगा सकता है या फिर यहां से डाउनफॉल कर सकता है। तो इसके लिए देखो सबसे पहले तो हम देखेंगे तो ये सपोर्ट हमें काफी स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहा है, लेकिन इसी के साथ में अगर हम कुछ और एक्स्ट्रा यहाँ पे कंफर्मेशन ले तो कैसे ले सकते हैं। यहाँ पे कंफर्मेशन देखो, यहाँ पे हम क्या करेंगे, रिसेंट वाला जो लो हमें दिखाई दे रहा है इस लो को एंड हाई को यहाँ पे मार्क कर लेंगे फीबो के थ्रू। चलो यहाँ से मार्क करते हैं। हमने क्या किया है, ये लो से पकड़ा फिबोनाची को और हाई के लिए मार्क कर दिया। अब दोस्तों ध्यान से देखिएगा, जो हमने यहाँ से सपोर्ट जोन मार्क किया है इसी जोन पे हमारा फीबो का जो इंपॉर्टेंट retracement level zero point five percent का वो निकल के आ रहा है, जो कि काफी हेल्दी रिट्रेसमेंट है और मैक्सिमम टाइम मार्केट इस लेवल को रिस्पेक्ट करता है, रिटेस्ट करने आता है। ये दोनों ही लेवल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जीरो पॉइंट फाइव परसेंट का and zero point six one eight percent का। देखो इसके अंदर मार्केट यहां से आई और यहीं से देखो अभी टाइम स्पेंड कर रही है, इसको अच्छे से रिस्पेक्ट कर रही है मार्केट। तो अब यहां से हम कैसे आइडेंटिफाई करें कि मार्केट यहां से अप साइड जाएगा या फिर यहां से डाउन साइड जाएगा। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले तो ध्यान दीजिएगा, ये जो सपोर्ट हमने मार्क किया ना, अगर आप डाउन साइड की प्लान कर रहे हैं तो यहां से इस सपोर्ट को ब्रेक होने तक हमें इंतजार करना चाहिए। ब्रेक डाउन के बाद बात आती है कि फिर नेक्स्ट सपोर्ट जोन कौन सा हो जाता है। यहाँ पे हम मार्क कर लेते हैं। यहाँ पे देखिएगा ये वाला सपोर्ट बहुत अच्छा सा एरिया हो जाता है दोस्तों, बहुत अच्छा सा सपोर्ट एरिया हो जाता है। ऐसा करके यहाँ पे हम इसको मार्क कर लेंगे। लेवल की बात करते हैं two thousand one hundred thirty one point zero zero eight and two thousand one hundred twenty four point zero पचासी का ये एक सेकंड सपोर्ट जोन दिखाई दे रहा है। तो यहाँ से हम इस तरीके से सपोर्ट को मार्क कर सकते हैं। फीबो को रिमूव कर देंगे यहाँ से, ये मैंने फीबो को रिमूव कर दिया। अब दोस्तों ये वाला हमारा फर्स्ट वाला सपोर्ट हो जाता है एंड सेकंड सपोर्ट ये वाला हमें कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। अब चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में, कंफर्मेशन कैसे लेना है। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में आ चुके हैं हम। चार्ट को थोड़ा और जूम कर लेते हैं। ये चार्ट को थोड़ा हमने जूम कर लिया। अब दोस्तों पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में यहाँ पे जो मुझे एक रेसिस्टेंस एरिया दिखाई दे रहा है ना, ये वाला एक काफी अच्छा सा रेसिस्टेंस एरिया हो सकता है। ऐसा करके यहाँ पे हम इसको मार कर लेंगे। ये रेसिस्टेंस एरिया ये हमने मार कर लिया। ऐसा करके बहुत अच्छा रेसिस्टेंस हो सकता है। क्यों हो सकता है ये रेसिस्टेंस एरिया? क्योंकि मार्केट ने देखो इस लेवल को यहाँ से रेसिस्टेंस लिया, रिजेक्शन किया, अगेन मार्केट यहाँ से देखो क्या रेसिस्टेंस लेने जा रहा है, तो हो सकता है रेसिस्टेंस लेने के बाद यहाँ से रिजेक्शन करे। अगर बड़े सपोर्ट को यहाँ पे हम रिमूव करते हैं तो हमें अच्छे से समझ में आएगा। जो बड़ा सपोर्ट है ना वन आवर का, यहाँ से इसको साइड में कर देंगे और छोटे टाइम फ्रेम का यहाँ पे हम ये सपोर्ट मार करेंगे। ऐसा करके ये सपोर्ट हमने मार कर लिया पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में। दोस्तों यहाँ पे प्रीवियस जो जो मार्केट रेंज बना रहा था ना, ध्यान से समझो, वही रेंज यहाँ पे हमें बनती हुई नजर आ रही है। मार्केट देखो यहाँ से सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेने के बाद अगेन कहाँ जा रहा है, रेसिस्टेंस के आसपास। तो हो सकता है रेसिस्टेंस से फिर रिजेक्शन का आए और सपोर्ट के आसपास दिखाई दे। अब यहाँ पे अगर इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक डाउन करती है मार्केट और रिटेस्ट करने आती तो फिर यहाँ से हमें एक डाउन साइड का मोमेंटम भी देखने को मिल सकता है। कहां तक देखने को मिल सकता है, मैंने आपको नीचे लेवल सेकंड सपोर्ट का चेक करवाया है। सेकंड कंडीशन समझिएगा, यहाँ पे मान लीजिए अगर सपोर्ट लेने के बाद अगेन मार्केट यहाँ से रेसिस्टेंस का ब्रेकआउट करता है और रेसिस्टेंस को रिटेस्ट करने आता है। देखो अभी क्या है कि यहाँ से मार्केट एक स्कैरी टाइप का है, इसलिए हमें प्रॉपर कंफर्मेशन के लिए इंतजार करना चाहिए। रिटेस्ट के साथ में यहाँ से अगर हमें बुलिशनेस शो करता हुआ देखने को मिलता है तो हो सकता है दोस्तों यहाँ से हमें एक अपसाइड का मोमेंटम भी देखने को मिले। तो यहाँ पे ये एक काफी अच्छा सा सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस का एरिया नजर आ रहा है जिसके अंदर मार्केट यहाँ से सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस लेता हुआ नजर आ रहा है। जैसे ही इस रेंज का ब्रेक डाउन के साथ रीटेस्ट करने आती है तो हो सकता है डाउन साइड का मोमेंटम दिखाए। अगर यहाँ से रेसिस्टेंस का ब्रेक होता है तो दोस्तों फिर यहाँ से हमें एक अपसाइड का मोमेंटम भी हो सकता है देखने को मिले। तो ऐसा करके आज के दिन हमें gold में फिर से एक रेंज बनती हुई नजर आ रही है। जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में दिखाया था, मार्केट अभी क्या कर रही है, रेंज को फॉलो कर रही है, रेंज बना रही है। यहाँ से देखो क्या कर रही है, रेंज बना रही है, रेंज के अंदर ट्रेड कर रही है मार्केट। तो जैसे यहाँ पे भी क्या हुआ, रेंज का ब्रेकडाउन, ब्रेकडाउन के बाद रीटेस्ट, फिर मार्केट ने डाउन साइड का मोमेंटम, अगेन यहाँ पे क्या कर रही है मार्केट, रेंज बना। तो देखते हैं अब यहाँ से इस रेंज का ब्रेकआउट करती है या फिर ब्रेकडाउन करती है। इसके बाद यहाँ से हमें कंफर्मेशन के लिए इंतजार करना चाहिए और प्रॉपर मनी मैनेजमेंट के साथ हमारी ट्रेड को प्लान करना चाहिए। उम्मीद करता हूँ आज का ये analysis वीडियो है ना आपको पसंद आया होगा, थोड़ा नॉलेज मिला होगा, थोड़ा हेल्प मिला होगा।
वीडियो पसंद आई, फिर से कहना चाहूंगा दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को हिट जरूर करें ताकि ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आगे मिलती रहे। और हाँ, जो यहाँ से मैंने सपोर्ट रेसिस्टेंस मार्क किया ना दोस्तों, इस इमेज को मैं आपके साथ भी Telegram चैनल पर शेयर कर दूंगा ताकि आप भी इस तरीके से अपना perfect support resistance areas mark कर पाए। अभी तक आपने Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो किसका इंतजार कर रहे हो? वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा जो कि एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है, वहां से आप इजीली Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो मिलते हैं एक और नई ऐसी ही analysis वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।